ये काम करेंगे, मोदी साफ गरीबों के लिए कभी भी काम नहीं करेंगे, ये येखीन मैं दिलाधा हूँ, क्योंकि उनकी हमेशा यही रणनिती रही है, कि गरीबों के खिलाब काम करते हैं, बड़े-बड़े उद्योगी पती के साथ, वो मिल जुल के चलते हैं, और यहां प रखा था, अडानी की संपत्ती बढ़ गई कैसी, बढ़ाये कोन, और कैसा आज कम से कम पचातर हजार करोड रुपए गरीबों के जो पैसे थे, उनके जेब में कैसा गया, ये सारी चीजी उन्होंने बताया, तो ये जो है, खिलाप लड़ने के लिए, जो बड़े-बड़ एक शर्मायदार है, और उनको जो पैसा जा रहा है, हमारा गरीब का, तो उसको रोकने के लिए, इंडिया जीतना जरूरी है, और इंडिया जीतने के लिए ही, इस मंज पे सभी लोग बैटे हैं, तो इसलिए हम एक जो तई किये हैं, जो रेजलूशन भी हम आप देखे हैं और उसी डंग से उस रेजलूशन भी काम करेंगे, हर जगे मीटिंग करेंगे, हर स्टेट कैपिटल में हम जाएंगे, और जो ये मुद्दे हैं, इंफलेशन का हो, अन्यम्पलामेंट का हो, हर चीज की जो बड़ हो रही है, उसका हो, और अटोनुमस बाडिस को सत्यानात क कर रहे हैं, और चाया, इबेस, इडी, सीबी आए, विजिलन्स, हर रेक अटोनुमस बाडि का मिस्यूज कर रहे हैं, ऐसा कभी नहीं हुआ, मैं भी, more or less, शरत पवार जी साब के बाद, मेरा नंबर लगता है, मैं भी 55 साल से, पॉलिटिक्स में हूँ, और 52 साल से, MLA, MP, राजसभा का मिंबर हूँ, मैं ऐसा नहीं देखा, कोई ऐसा चीप मिनिस्टर किया नहीं है, लेकिन आज, मोधी, सडनली, और एक बात की, कि, बिजनेस अटवाईजरी कमिटी को नहीं पूछे, आपोजिशन लीडर को भी नहीं बुलाये, किसी को बुलाये बगर, वो पार्लमेंट का डेट देकर स्पेशल सेशन बना, बुला रहे हैं, अरे स्पेशल सेशन मनिपूर जल रहा था, तो आपने नहीं बुलाया, कोवीड के वक्त नहीं बुलाया, जब आप चाइना अपनी जमीन हड़प कर ले रही है, यह हमारा नोट बंदी के वक्त परेशान थे, माईगरेंट वरकर परेशान इस वक्त नहीं बुलाया, जब जब मुलक अपने मुश्किल में रहता, उस वक्त उन्होंने कभी नहीं बुलाया, अब क्यों बुलाये मुझे मालूम नहीं, आजका अजेंडा क्या है उनका तो ये देश चलाने की वीद नहीं है ये उन्हों आइस्था आइस्था डिकेट के तरफ जा रहे हैं और ये जान में रखना चाहिए कि कभी और मेडिया उनके साथ है वो एक उनके दमाग में है प्रेस मेडिया हो टीवी हो ये सारी मेरे पास है यह उनका कहना है और हमको कभी कभी ऐसा दिखता भी है माफ करो क्योंकि मैं ऐसा बोल रहा हूं समझ के आप घुसे में आके हमारे खिलाफ मत लिखू तो जो कुछ है वस्तुष्तिति आपको भी मुझ को ताला लगाया हाथ हाथ बन दिये आपके भी लिखने के यह सारी चीज क्यार दारा के खिलाब लड़ने के लिए उनके जो कुछ भी एक करफ्षन बड़े करफ्षन होते हैं अईसा चोटा मोटा करफ्षन वो नहीं करते लोगों को नहीं दिखना वो पूरा लेंशी रिपोर्ट में दिखाया है कितने करोड घपले हो गया है तो इनका करफ्षन अपनी बात यह कहते हैं कि मैं किसी को न खाऊंगा न किसी को खाने दूंगा लेकिन खाने तो सबको दे रहे हैं अपने को जो चाहते हैं उनको तो दे रहे हैं लेकिन लोकों को भूके मार रहे हैं लोकों कुछ नहीं दे रहे हैं तो इसके लिए हम आवाज उठा है और उसके काम करना है आगे हमारी कहा मीटिग हो गई हम तैक करने वाले है जल से जल्ट वह भी मीटिंग हो और बाकी के जो बिशे हम आपके सामने रखें है उनके उपर हम लड़ते रहें गे वह डराने की कोशिस करते हैं हम डरूणे नहीं यह हमारा वाइदा है और हम हमेशे अड़ते रहेंगे और जीतते रहेंगे और आज मुंबई में जो हमारे महराश्ट विकास अगाडी जो यह स्टेप लेकर हमको बुलाए हैं उद्धो जी लीड लिये हैं और बाकी कॉंग्रेस पार्टी और एंसीपी सभी ने मिलके यह जो एक यहाँ पर कारेक्रम रखा और बहुत एसस्वी हुआ इसलिए मैं महराश्ट का सागाडी के सभी नेताओं को धन्यवाद देता हूं और आप सभी को भी मैं धन्यवाद देता हूं क्योंकि आगे की और भी से पांच छे जगे पब्लिक मीटिंग होगी वह भी हम आपको बताएंगे काम करते रहेंगे और मजबूत के साथ करते रहेंगे इसको डिला करने की कोशिस मोदी जी कितना भी कोशिस करे हम वो डरने वाले नहीं है इसलिए मैं इतना ही कहूंगा कि उन्हों तो हमेशा मोदी जी जूट बोलते ही रहते हैं लेकिन लोक उनको सच समझते हैं लेकिन अभी भी मराटी में आवत है खोटा बोला पन रेटून बोला तो ऐसा उनका है इसलिए सब जूट बोलते जाते हैं लोकों में बर्म डालते हैं तो वो सब को हमको एक्सपोज करना है हम करते रहेंगे धन्यवाद